नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
कोरोना मृतकों के आश्रितों को पच्चीस हजार मदद देगी हेमंत सरकार। राज्य में कोरोना संक्रमण से मारे गए सामान्य लोगों के आश्रितों को सरकार पच्चीस पच्चीस हजार रुपये की मदद देगी। सरकार की ओर से इसकी तैयारी कर ली गई है। स्वास्थ्य विभाग ने इसका प्रस्ताव तैयार कर वित्त विभाग को भेजा है। स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने बताया कि कोरोना से मारे गए वैसे लोग जो सरकारी सेवक नहीं हैं और साथ ही जिन लोगों को बीमा का लाभ नहीं मिल रहा है, उन्हें यह लाभ मिलेगा। बता दें राज्य में कितने लोगों को इस योजना का लाभ मिल सकेगा और इस पर कितनी खर्च होगी, इसके आकलन की जिम्मेदारी राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अभियान निदेशक रविशंकर शुक्ला को दी गई है। झारखंड के गांवों में दो महीने में पच्चीस हजार ग्रामीणों की मौत। स्वास्थ्य विभाग ने गत 25 मई से झारखंड के ग्रामीण इलाकों में सघन जन स्वास्थ्य सर्वे शुरू किया था, जिसमें अब तक उनचास लाख बारह हजार चार सौ उनहत्तर घरों में जांच हो चुकी है। इस दौरान पता चला है कि पिछले दो महीने में ग्रामीण इलाकों में चौबीस हजार आठ सौ उनचास लोगों की मौत हुई है। हालांकि स्वास्थ्य विभाग ने इन सभी मौतों को सामान्य मौत कहा है। बता दें दस दिनों के इस सर्वे के दौरान पंद्रह हजार छः सौ बानवे ग्रामीण टीबी के संदिग्ध मरीज मिले। वहीं अभियान में एक लाख ग्यारह हज़ार पाँच सौ बीस लोग में डायबिटीज, एक लाख तेरह हज़ार दो सौ छियानवे ग्रामीण में बीपी और हृदय रोग के लक्षण मिले हैं। झारखंड में मैट्रिक परीक्षा के रिजल्ट को लेकर विचार विमर्श शुरू। झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक की मैट्रिक परीक्षा नहीं होने की स्थिति में रिजल्ट का आधार क्या हो, इसको लेकर विचार विमर्श शुरू हो गया है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग तथा झारखंड एकेडमिक काउंसिल द्वारा पहले सीबीएसई द्वारा रिजल्ट तैयार करने को लेकर जारी किए गए मापदंड का अध्ययन किया गया। इसके तहत पाया गया कि सीबीएसई द्वारा रिजल्ट को लेकर तैयार किए गए मापदंड को राज्य में मैट्रिक के स्टूडेंट को पास करने के लिए लागू नहीं किया जा सकता है। बता दें झारखंड में मैट्रिक के स्टूडेंट को पास करने के लिए नौवीं बोर्ड परीक्षा को मैट्रिक के रिजल्ट का मूल आधार बनाया जा सकता है। झारखंड में एक अप्रैल के बाद हुई मरीजों की मौत का ऑडिट कराएगी सरकार। राज्य के अस्पतालों में एक अप्रैल के बाद जितनी भी मौतें हुई है, सरकार उसका ऑडिट कराएगी। इसके तहत जिन अस्पतालों में ज़्यादा मौत हुई है, वहां विशेषज्ञों की टीम जाकर मरने वालों मरीजों को दी गई दवा, उपचार व अन्य व्यवस्था और मौत के कारणों का पड़ताल करेगी। बता दें राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन झारखंड के अभियान निदेशक रविशंकर शुक्ला ने इस बाबत राज्य के सभी उपायुक्तों को निर्देश दिया है। इसके तहत एक अप्रैल से इक्कीस मई तक हुई मौत की ऑडिट की जाएगी, ताकि पता चल सके कि संबंधित व्यक्ति की मौत कैसे हुई तथा उसके इलाज के लिए क्या प्रोटोकॉल अपनाए गए थे।
बारह जून तक विद्यार्थियों को किताबें उपलब्ध कराने का निर्देश। जिला शिक्षा पदाधिकारी ने सरकारी स्कूलों में ऑनलाइन पढ़ाई सतत रूप से संचालित करने के लिए पदाधिकारियों और शिक्षकों को निर्देश किया है। उन्होंने जिले में विद्यार्थियों को 12 जून तक किताबें हर हाल में उपलब्ध कराने का निर्देश दिया है। इसके लिए शिक्षकों को घर घर जाकर किताबें पहुंचाने को कहा गया है। किताबें उपलब्ध होने से विद्यार्थियों को डिजिटल कंटेंट के माध्यम से मिलने वाली पठन सामग्री को पढ़ने में सुविधा होगी। बता दें, विद्यार्थियों को तीन मई से ही डिजिटल कंटेंट भेजे जा रहे हैं। जे टेट शिक्षक अभ्यर्थियों ने नियुक्ति प्रक्रिया शुरू करने की मांग की। राष्ट्रीय युवा आंदोलन के तहत बिहार और उत्तर प्रदेश के बाद अब झारखंड में शिक्षक अभ्यर्थियों ने सरकार के खिलाफ आंदोलन शुरू किया है। युवा आंदोलन जे टेट 2016 अभ्यर्थियों के लिए भी आवाज़ बुलंद कर रहा है। बता दें, राष्ट्रीय अध्यक्ष अनुपम ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को पत्र लिखकर 2016 में जे टेट पास शिक्षक अभ्यर्थियों के लिए नियुक्ति प्रक्रिया शुरू करने की मांग की है। उन्होंने कहा है कि हेमंत सोरेन ने चुनाव से पहले अभ्यर्थियों से वादा किया था कि सरकार बनने पर नियुक्ति प्रक्रिया शुरू की जाएगी। कोविड 19 के प्रसार को रोकने के लिए उठाए जा रहे जरूरी कदम। सिद्धार्थ। झारखंड कोविड 19 महामारी की दूसरी लहर का सामना कर रहा है। स्वास्थ्य विभाग द्वारा कोविड 19 वायरस के प्रसार को रोकने, उससे बचाव करने तथा वायरस की रोकथाम के लिए विविध स्तर पर आवश्यक कदम उठाए जा रहे हैं। स्वास्थ्य विभाग के नोडल पदाधिकारी सिद्धार्थ त्रिपाठी ने रविवार को प्रेस वार्ता में बताया कि कोविड 19 की जांच 5 जून तक राज्य में अब तक कुल सतासी लाख पैंसठ हज़ार पैंतालीस व्यक्तियों की की गई। राज्य की कोविड नाइन्टीन रिकवरी दर छियानवे दशमलव छः नौ प्रतिशत है तथा मृत्यु दर एक दशमलव चार आठ प्रतिशत है। एक सौ एक साल के उम्र में देवघर के बुजुर्ग ने लिया टीका। झारखंड में कोरोना वैक्सीनेशन को लेकर जहां कई ग्रामीण इससे कतराते नजर आ रहे हैं, वहीं 101 साल के एक बुजुर्ग ने टीका लेकर सबको प्रोत्साहित किया। बता दें, टीका लेने के बाद देवघर के देवीपुर प्रखंड निवासी बुजुर्ग छोटा जगदीश महतो ने सभी लोगों से वैक्सीन लेने की अपील की। उन्होंने कहा कि बिना डर और संकोच के कोरोना का टीका ले, इसी से आप स्वस्थ रह सकते हैं। झारखंड में 80 प्रतिशत ग्रामीण इलाका संक्रमण से अछूत। सिद्धार्थ त्रिपाठी ने कहा है कि पूर्व में ग्रामीण इलाकों में संक्रमण की आशंका जताई गई थी, इसकी जांच के लिए सरकार ने अभियान चलाया। अब तक दो करोड़ चौवालीस लाख दस हज़ार चार सौ बारह लोगों की जांच हो चुकी है। इसमें एक लाख छियासी हज़ार पाँच सौ नौ का संदेह के आधार पर रैपिड एंटीजन टेस्ट किया गया, जिसमें 920 ही संक्रमित मिले हैं। बता दें, इनमें भी केवल नौ ऐसे संक्रमित मिले जिन्हें हॉस्पिटल में भर्ती कराना पड़ा, बाकी होम आइसोलेशन में हैं। वहीं पैंतीस बच्चे भी संक्रमित मिले हैं।
झारखंड में दो सौ तिरानवे नए केस मिले हैं। झारखंड में कुल मौत की संख्या पाँच हज़ार चौवन है। वहीं झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या छप्पन सौ छियासी है। भारत में एक लाख एक हज़ार एक सौ उनसठ नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या तीन लाख उनचास हज़ार दो सौ उनतीस है, जबकि भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तेरह लाख अंठानवे हज़ार चौंसठ है। झारखंड में बिरसा हरित ग्राम योजना में नहीं दिख रही तेजी। झारखंड में बिरसा हरित ग्राम योजना के तहत करीब छब्बीस हजार एकड़ भूमि पर पौधारोपण होना है और यह काम बारिश से पहले पूरा कर लेना है, लेकिन अब तक कई जिलों में इसके लिए गड्ढे भी नहीं खोदे गए हैं। बता दें, पौधे लगाने के लिए शुरुआती चरण में सभी जिलों में कुल उनतीस लाख निन्यानवे हज़ार दो सौ तीन गड्ढे करने थे, लेकिन अभी तक मात्र तिरसठ हज़ार पाँच सौ पचपन गड्ढे ही बनाए गए हैं, यानी गड्ढे खोदने का प्रतिशत मात्र दो प्रतिशत ही है। गुमला में टीकाकरण के लिए सब्जी बेचने वालों तक पहुंचा प्रशासन। गुमला जिले के चैनपुर प्रखंड प्रशासन ने कोरोना टीका देने के लिए अलग अंदाज अपनाया है। बता दें, अब प्रशासन सड़क के किनारे व बाजार में सब्जी बेचने वालों के बीच पहुंचना शुरू कर दिया है। सब्जी बेचने वालों को उन्हीं के दुकान में बैठाकर कोरोना टीका दिया जा रहा है। उनसे पूछा जा रहा है कि टीका लिए हैं या नहीं। जैसे ही जवाब मिल रहा है टीका नहीं लिए हैं, नर्स तुरंत ऑन द स्पॉट टीका दे रही है। रूपा तिर्की मामले में सीबीआई जांच। महिला थाना प्रभारी रूपा तिर्की मामले में न्याय और सीबीआई जांच को लेकर गठित न्याय मंच की प्रेस वार्ता रविवार को हुई। आयोजित केंद्रीय सरना समिति अरगोड़ा कार्यालय में हुई। इस दौरान सहमति बनी कि एक प्रतिनिधिमंडल राज्यपाल और मुख्यमंत्री से मिलेगा, साथ ही सीबीआई जांच को लेकर ज्ञापन सौंपेगा। इसके अलावा ईमेल भेजकर राष्ट्रपति, राष्ट्रीय महिला आयोग, अनुसूचित जनजाति आयोग को पत्र भेजकर सीबीआई जांच का अनुरोध करते हुए अभियान चलाएगा। झारखंड मुख्यमंत्री के खिलाफ अभद्र टिप्पणी करने वाला युवक गिरफ्तार। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के खिलाफ अभद्र टिप्पणी करने के आरोप में पुलिस ने पूर्णा नगर निवासी ऋषिकेश कुमार को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। बता दें, ऋषिकेश पर झामुमो के लोगों ने सीएम के खिलाफ ट्विटर पर आपत्तिजनक पोस्ट करने का आरोप लगाते हुए थाना में केस दर्ज कराया था। स्थानीय लोगों के अनुसार युवक टेट पास है और नौकरी नहीं मिलने के कारण तनाव में रह रहा था।